चेशी कृष्णा आर्यवृत की कहानियों में आपका स्वागत है आज मैं आपको सुनाने जा रहे हूं कार्तिक महात्माइक का 35 वाध्याएं तो चलिए शुरू करते हैं इतनी कथा सुनकर रिशिवर कहने लगे है सूद जी जब हम आपसे तुलसी के विवा के विदी पूशना चाते हैं सुक्रिपा करके वर्णन कीजिए रिशिवरो का ये वाक्य सुनकर आनन में मगन हुए शी सूद जी कहने लगे कि है मुनिश्वरो अब मैं आपके सामने तुलसी जी के विवा के विदी का वर्णन करता हूँ इसलिए आप सावदान होकर सुनने का कष्ट करें जब उत्रायन रवी हो गुरु शुक्र का उदै हो विवा के नक्षत्र हो और विशेश कर पुनिमा हो अत्वा कार्तिक का महिना वह बिश्म पंचक हो तक तुलसी वन में वह अपने घर में सुन्दर मंड़क और उत्तम हवन कुट के सईत मनुहर वेदी के रचना करना रिशीत्वज ब्रामनों को जो विद्वान और राक्त वेश आदी से रहित हो निमंत्रन करे और ग्रह यग्या आरम करता हुआ मात्र काव की पूजा करे हे मुनीश्वरो रिशीयों के उपस्तिती हो जाने पर पहले नंदी मुख श्राथ करे तत पश्राथ के बगवान शालिग्राम बनाकर उनके विदी वद्वत से पूजन सामगरी से पूजा करेगा बांदी के तुलसी को अपना समर्पन करें इस प्रकार विवा विदी से तुलसी जी का पानी ग्रहान करने के बाद विदी पूर्वक होम करें इसके बाद सब्तनिक यग्यमान भाई बंदू और सेवोकों के साथ चारों रिश्यों के सहित विष्णु बगवान की प्रेम प्रदक्षिनी करता हुआ, शांती पाथ और मंगल गान के साथ-साथ आदिव बाजे भी बजाने चाहिए। हे मुनिश्वरों, ऐसा हो जाने के बाद यग्यमान को गौधान और श्रेयादान करना चाहिए। रिश्यों को दक्षिना देकर विप्रय भोज और जाती भोज कराना चाहिए। यह सुनकर सूद जी कहने लगे, हे मुनिश्वरों इस प्रकार जो मनिश्य, शद्धा भक्ति यूग ठोकर सत्य, शांती और संतोष को धारन करता है, विश्नु पगवान को तुलसी दल, समर्पन करता है, वो समस्त पापों से रही ठोकर संसार के सुखों को प्राप्त करता हुआ, अन्त में विश्नु लोग को प्राप्त होता है, इसमें संश्य नहीं है, यह मुनिश्वरों जिस प्रकार से तुलसी दी के विवा के विदी बताए गई है, उसी प्रकार आमला, शंधी और पीपल के विवा के विदी समझनी चाहिए, कार्थिक माज के महीने में वि सित्य क्रिया के बाद मंडप के नीचे कुशासन पर पूर्व की और मुख करके बैठे और तत्पस्टात आजमन और प्राणायाम करके मंत्रों का उचारन करें, मंत्रों का उचारन करते हुए यह ग्यमान प्रातना करें कित्ति थी, कारण महुरत, नक्षत्र, ग्र और लग पाईश्वरी से लेकर सब रिशिवर प्रसन नहुं, रिशिग वेद आधि प्रसन नहुं, ब्रह्मा और यज्य प्रामन प्रसन नहुं, श्री सरस्वति शद्धा भगवति कल्यानी, रिद्धी सिध्धी, तुष्ट पुष्टी और रभय करने वाली देव्या सहित, साम देवता और इष्ट देवता सब मुझ पर प्रसन नहुं, तथा ब्रह्म द्वेशी, पापी, दुराचारी, निंदक, व्याभिचारी, विग्न करता, तसकर और शत्तु कर्मों का उधय हो, जल आहुतिया, दिन, रात, घड़ी और पल आधी मेरे लिए कल्यान करने वाल श्रद्धा भक्ति से युक्त होगर, यजमान रित्व प्रच ब्रामनों का वरण करे, अर्थात उनके तिलक और मुली बंधन करे, ऐसा करने पर ब्रामन लोग स्वास्थिक वाचन वपुर्णे वाचन पढ़ने के बाद यग्यमान की रक्षा के लिए भी अपनी प्रातना करे, प्रातना करने के बाद आचारिय जल का स्पर्ष करे, उसके बाद यग्यमान को मौली बांदे और उनके तिलक करे, इस प्रकार यम जान के रक्षा बंदर और तिलक हो जाने के बाद त्रमुक त्रिज जो नव ग्रह मंत्र है उन्हें पड़े, नव ग्रह मंत्रों का उ पर मंडब कराकर विवाहित विधी अनुसार बेदी बनावे और तत पश्टात सर्वतों ब्रद मंडल पर्ष्वन के भगवन शाली ग्राम सूर्य और चांदी की तुल्ची की अगनी के उद्धर की और स्थापना करें किसी की साथ साथ विश्नु भगवान और भगवती तु पुष्पान जल समर्पन करते हुए आजार उनुसार श्री कृष्ण प्रतिमा के सन्मुख तुल्ची के प्रतिमा करके मंगल गान करके वाग के सुगंधित तेल और अन्य सुगंधित पदार्तों को गरहन कर देना प्रतिमा उपर गर्मत जल की छीटे लगाते हुए वस्त पश्टात एक हाथ से लंबी छोटी कता चौरस बनी हुई वेदी को कुशाव से साफ करते हुए अर्थात उस पर पड़े हुए त्रणादिकों को हटाते हुए उन कुशाव को इशान दिशा में छोड़ दे इसकी बाद गोबर से उस बेदी को लिपाकर इस्त्रुय में ग हाड़े हुए कासे के पात्र में अगनी मलावे यगनी का पूजन इस्तापन हो जाने के बाद आचारिये यजमान के हाथों से पात्पदार दिलाकर ओम पाध विश्णुवे नमह इस मंत्र का उचारन करता हुआ विश्णु पगवान के पैरों को धुलमा दे और बाद में मच मनी विश्णुवे नमह इस मंत्र से विश्णु भगवान को आग मनिय दिलभा दे बाद में कासे के पात्र में दही मदू और गी मिलाकर कासे के पात्र से ढखता हुआ उसे यगमान के हाथ देवे भगवान को मधुहरक समर्पन करते हुए पुनह आच्मन करा दे इसी पुजा सार्गमगरी से यजमान द्वारा तुलसी जी का प्रात्न भूजन करें यदा शक्ति पूजन करने के बाद तुलसी प्रतिमा के सम्मुख विश्णु भगवान की प्रतिमा करें तत्पशार मध्य में अंत पट करें मंगल श्लोक पढ़कर अंत पट को हटाता और तत्पश्चाद यजमान को उत्तर मुख बठाकर आजमान प्रणायाम करते हुए शंक में दूप अक्षत फल पुष्प चंदन और जल लेकर उसके द्वारा यजमान शी तुलसी को विश्णु भगवान को समर्पन कर दें इसके बाद विश्णु देव के आग्ये जल सहीत अक्षत छोड़े और पार्वती जो सुम्भुता व्रंदा भश्मिनी सहिस्तता अनादीम यनिधना बलंभा तेददा मयहा इस प्रकार प्रातना करते सहीत तुलसी जी का विश्णु भगवान को समर्पन कर देने के पस्टार यजमान यता शक्ति दक्षिना समर्पन क का उचारण करें यदि आपको में ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब